Hello friends, welcome to study news. मंगल ग्रह को पृथ्वी से देखने पर लाल दिखाई देता है, जिसकी वजह से इसे लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। हमारे सौर मंडल के ग्रह दो तरह के होते हैं, स्थलीय ग्रह जिसमें जमीन होता है और दूसरा गैसीय ग्रह जिनमें अधिकतर गैस ही गैस होता है। पृथ्वी की तरह मंगल भी एक स्थलीय धरातल वाला ग्रह है। मंगल ग्रह से जुड़ी ऐसी ही कई बातों के बारे में जानेंगे, सो let us start. मंगल ग्रह सौरमंडल में सूर्य से दूरी के क्रम में चौथे एवं आकार में सातवें स्थान पर आता है। इसका वातावरण विरल है। इसकी सतह देखने पर चंद्रमा के गर्त और पृथ्वी के ज्वालामुखियों, घाटियों, रेगिस्तान और ध्रुवीय बर्फीली चट्टानों की याद दिलाती हैं। अपनी भौगोलिक विशेषताओं के अलावा मंगल का घूर्णन काल और मौसमी चक्र पृथ्वी के समान है। हमारे सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत Olympus Mons मंगल पर ही स्थित है। इसकी ऊंचाई 25 किलोमीटर है। साथ ही विशालतम कैनियन वेलिस मैरिनेरिस भी यहीं पर स्थित है। सूर्य से मंगल की दूरी 22.78 करोड़ किलोमीटर है और मंगल का व्यास लगभग 6800 किलोमीटर है और मंगल का घनत्व 3.94 ग्राम बाई घन सेंटीमीटर है। मंगल अपने अक्ष पर 25 डिग्री झुका हुआ है, इसलिए मंगल पर पृथ्वी के समान अवधि का दिन रात पाया जाता है। मंगल अपने अक्ष पर 24 घंटे 37 मिनट और 23 सेकंड में एक घूर्णन चक्र पूरा करता है। मंगल सूर्य का चक्कर एंटी क्लॉकवाइज करता है। इसका परिक्रमण अवधि छह सौ सत्तासी दिन का है और धरातल का तापमान माइनस तेईस डिग्री सेंटीग्रेड है। मंगल के आंतरिक संरचना को देखें तो इसके कोर में आयरन और सल्फर युक्त निकल अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। मंगल का कोर एक सिलिकेट मेंटल से घिरा हुआ है, जिसने ग्रह पर कई विवर्तनिक और ज्वालामुखी आकृतियों को रचा है और इसके ऊपरी भाग में सिलिकॉन और ऑक्सीजन के अलावा मैग्नीशियम, एल्यूमीनियम, कैल्शियम और पोटेशियम की भी मात्रा पाई जाती है। मंगल के दो अपेक्षाकृत छोटे प्राकृतिक उपग्रह हैं, जिनका नाम phobos और डिमोस है, जिनका ऑर्बिट ग्रह के करीब है। phobos पश्चिम में उदय होता है और पूर्व में अस्त होता है और मात्र 11 घंटे बाद फिर से उदित होता है। डिमोस पूर्व में उदित होता है और पश्चिम में अस्त होता है, लेकिन डिमोस की ये प्रक्रिया बहुत धीरे-धीरे होती है। अब जानते हैं Mars Planet पर भेजे गए कुछ मिशंस के बारे में।
मंगल ग्रह की पहली सफल उड़ान 1965 को नासा द्वारा भेजी गई मैरियन फोर थी और 1971 को मैरियन फ़र्स्ट पहला अंतरिक्ष यान बना जिसने किसी अन्य ग्रह की परिक्रमा के लिए मंगल के चारों ओर की ऑर्बिट में प्रवेश किया। और सोवियत संघ ने 1971 में Mars टू उपग्रह का लैंडर जो मानव निर्मित था, वो पहली वस्तु थी जो मंगल पर सफलतापूर्वक उतरी। लेकिन उतरने के चंद सेकंड के भीतर ही दोनों का संचार बंद हो गया। मंगल के लिए पूर्व में दर्जनों अंतरिक्ष यान भेजे गए हैं, जिसमें ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर शामिल हैं। ग्रह की सतह, जलवायु और भूविज्ञान के अध्ययन के लिए सोवियत संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोप और जापान द्वारा भेजे गए हैं। अब जानते हैं mangalyan, जो भारत का प्रथम मंगल अभियान है। यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की एक महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत 5 नवंबर 2013 को दो बजकर अड़तीस मिनट पर mangalyan की परिक्रमा करने हेतु छोड़ा गया था। यह उपग्रह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C पच्चीस के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। इस अभियान के साथ भी भारत भी अब उन देशों में शामिल हो गया है जिन्होंने मंगल पर अपने यान भेजे हैं। वैसे अब तक मंगल को जानने के लिए शुरू किए गए दो तिहाई अभियान असफल भी हुए हैं, परंतु 24 सितंबर 2014 को मंगल पर पहुँचने के साथ ही भारत विश्व में अपने प्रथम प्रयास में ही सफल होने वाला पहला देश है तथा सोवियत रूस, नासा और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के बाद दुनिया का चौथा देश बन गया है। इसके अतिरिक्त ये मंगल पर भेजा गया सबसे सस्ता मिशन भी है। भारत एशिया महाद्वीप में ऐसा करने वाला प्रथम देश बन गया है, क्योंकि इससे पहले चीन और जापान अपने मंगल अभियान में असफल रहे थे। इस मिशन में लगभग 450 करोड़ की लागत आई थी। यह नासा के पहले मंगल मिशन का दसवां और चीन जापान के नाकाम मंगल अभियानों का एक चौथाई भी भर है। ये सबसे छोटे रॉकेट पीएसएलवी के ज़रिए संपन्न हुआ था। तो ये थी पूरी जानकारी मंगल प्लैनेट से जुड़ी और मंगल अभियानों से जुड़ी कुछ बातें। आई होप आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। Have a nice day.